Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान सिंगल कलर का पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater आदि में बनके बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, आप मुझसे इंस्टा और फेसबुक में भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर बना के तैयार कर लेंगे और फ्रंट साइड से देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो। बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतारा, धागा अपनी साइड करेंगे और चार फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन और चार। चार फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हम छह फंदों में पैटर्न डालेंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे छोड़ने के बाद देखिए जो चौथे नंबर का फंदा है इसको हमने पहले बुन लेना है। तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और देखिए इस फंदे को पहले बुन लेंगे। एक फंदा बुना, अब नेक्स्ट हम तीन फंदे सीधे बुन लेंगे। एक, दो और तीन। ये देखिए अब जो चौथे नंबर का फंदा हमने बुन दिया था इसको भी हम यहाँ पे स्लिप कर देंगे। नेक्स्ट दो फंदे भी सीधे बुन लेंगे। ये यही प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। धागा अपनी साइड करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हम छह फंदों में पैटर्न डालेंगे। एक, दो, तीन, तीन फंदे छोड़ के चौथे नंबर के फंदे को उठाएंगे ऐसे राइट निडल से और इस फंदे को सीधा बुन लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे हम सीधा बुन लेंगे। ये देखिए ये तीन फंदे पहले सीधा बुनेंगे। अब जो चौथे नंबर का फंदा बुन लिया था इसको स्लिप करेंगे और नेक्स्ट हम दो फंदे सीधे बुनेंगे। अब देखिए लास्ट में दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे करेंगे, एक्स्ट्रा फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे और देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो फंदे उल्टे आए हैं वो बैक साइड से सीधे आ जाएंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए छह फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। धागा अपनी साइड करेंगे, छः फंदे उल्टे, एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच और छः। धागा पीछे, चार फंदे सीधे, ये दो हो गए, तीन, चार, धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और फ्रंट साइड से थर्ड रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने फोर्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए ये पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे और नेक्स्ट हमने छह फंदों में पैटर्न डालना है। तो देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे छोड़ के देखिए जो चौथे नंबर का फंदा है इसको बुन लेंगे। ये देखिए फिर नेक्स्ट हमने ये तीन फंदे बुन लेने हैं। ये देखिए ये तीन फंदे हमने सीधे बुने। फिर देखिए जो फंदा हमने पहले बुन दिया था इसको स्लिप करेंगे, फिर नेक्स्ट हम दो फंदे सीधे बुन लेंगे। ये देखिए ये छह फंदों में पैटर्न आ गया, धागा अपनी साइड करेंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन चार। फिर धागा पीछे करेंगे और नेक्स्ट छः फंदों में पैटर्न डालेंगे। तो देखिए एक दो तीन, तीन फंदे छोड़ने के बाद देखिए चौथे नंबर का फंदा ऐसे राइट नीडल से उठाएंगे और इसको पहले बुन लेंगे। ये देखिए फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन। फिर देखिए जो फंदा पहले बुना था उसको स्लिप करेंगे और देखिए ये दो फंदे सीधे बुनेंगे। फिर देखिए छह फंदों में पैटर्न आ गया, धागा अपनी साइड और देखिए एक दो तीन और चार, चार फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा भी सीधा बुन लेंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो, सिक्स रो में भी देखिए पहला फंदा उतारेंगे और देखिए एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, धागा अपनी साइड, छह फंदे उल्टे, दो तीन चार पाँच छः, धागा पीछे, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे, छह फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए बैक साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से सेवन्थ रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
ये देखिए फ्रंट साइड से, ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से एट्थ रो। अब एट्थ रो को देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से एट्थ रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और देखिए एक, दो, तीन और चार, ये चार फंदे सीधे, चार फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट हमारा छह फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे छोड़ने के बाद देखिए जो चौथे नंबर का फंदा आएगा इसको हमने ऐसे राइट नीडल से उठाना है और सीधा बुन लेना है। फिर देखिए नेक्स्ट हम तीन फंदे भी एक एक करके सीधे बुनेंगे। ये देखिए नेक्स्ट फंदा, ये देखिए ये स्लिप कर देंगे और दो फंदे सीधे बुनेंगे। तो ये छह फंदों में पैटर्न आ गया। फिर धागा अपनी साइड आएगा और चार फंदे उल्टे बुन लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे और नेक्स्ट हमने छह फंदों में पैटर्न डालना है। तो देखिए तीन फंदे छोड़ने के बाद देखिए चौथे नंबर का फंदा ऐसे राइट नीडल से उठाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर आगे के तीन फंदे सीधे बुन लेंगे, फिर दो फंदे सीधे आ जाएंगे, धागा अपनी साइड, लास्ट के दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। देखिए फ्रंट साइड से हमारी नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.